नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अग्रिम MP PSC academy में। और दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान पर। और मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान में दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं संभागवार जिलेवार अध्ययन की। तो दोस्तों, संभागवार जिलेवार अध्ययन की तीन टॉपिक्स हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस डिस्कस कर लिए हैं दोस्तों। और आज ये हमारा चौथा टॉपिक है दोस्तों। और इसमें हम सागर संभाग, ग्वालियर संभाग और चंबल संभाग को देखेंगे। तो दोस्तों, सागर संभाग, ग्वालियर संभाग और चंबल संभाग के जिलों के बारे में हम लोग पॉइंट वाइज इनके बारे में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं, प्रारंभ करते हैं सागर संभाग को। इससे पहले दोस्तों, यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सागर संभाग। सागर संभाग में शामिल जिले दोस्तों सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवाड़ी। ठीक है दोस्तों, तो सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, ये इतने जिले दोस्तों सागर संभाग में आते हैं। और निवाड़ी जिले की जानकारी दोस्तों हम टीकमगढ़ में ही देख लेंगे, क्योंकि टीकमगढ़ से अलग करके ही क्या किया गया है दोस्तों, निवाड़ी जिले को बनाया गया है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों एक एक करके देखते चलते हैं। सबसे पहला संभाग सागर संभाग का सबसे पहला जिला सागर को ही देख लेते हैं। तो सागर दोस्तों, सागर की जनसंख्या तेईस अठहत्तर दो सौ पंचानवे, तेईस लाख अठहत्तर हजार दो सौ पंचानवे क्या है दोस्तों, सागर जिले की जनसंख्या है। क्षेत्रफल दस हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। सात जिलों से घिरा हुआ जिला है। और सागर जिला दोस्तों, जैसा इसका नाम है सागर, तो ये क्या है दोस्तों, सात जिलों से क्या है, घिरा हुआ है। मेला यहाँ पे लगता है धामोनी उर्स का। तो सागर जिले में जो मेला लगता है दोस्तों वो धामोनी उर्स लगता है। और अभयारण्य दोस्तों यहाँ पर नौरादेही अभयारण्य है। तो नौरादेही अभयारण्य कहाँ पर है दोस्तों, सागर जिला में है। ठीक है दोस्तों, यूनिवर्सिटी स्वामी विवेकानंद यूनिवर्सिटी, हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, प्रदेश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी जिसकी स्थापना 1946 में हुई थी दोस्तों। ये भी कहाँ है, सागर में ही है। तो हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी, स्वामी विवेकानंद यूनिवर्सिटी, ये यूनिवर्सिटियाँ कहाँ हैं दोस्तों, ये यूनिवर्सिटियाँ सागर में हैं। और दोस्तों राज्य की प्रथम केंद्रीय यूनिवर्सिटी का भी दर्जा किसको मिला है दोस्तों? हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी को राज्य की पहली सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा प्रदान किया गया है। प्रदेश का वनस्पति विज्ञान का सबसे बड़ा उद्यान इसी यूनिवर्सिटी में है। तो जो दोस्तों मध्य प्रदेश का वनस्पति विज्ञान का जो सबसे बड़ा उद्यान है वो क्या है दोस्तों? इसी यूनिवर्सिटी में है। कौन सी यूनिवर्सिटी में दोस्तों? हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी में। अब दोस्तों आगे देख लेते हैं जवाहरलाल नेहरू राज्य पुलिस अकादमी क्या है दोस्तों? यहीं पर है। तो जवाहरलाल नेहरू राज्य पुलिस अकादमी सागर में है। महार रेजिमेंट का मुख्यालय भी क्या है दोस्तों? सागर में ही है। तो महार रेजिमेंट का मुख्यालय सागर में है। बीना तहसील के आगा शोध में ओमान के सहयोग से रिफाइनरी लगाई गई है। तो सागर जिले की दोस्तों जो बीना तहसील है, यहाँ पे आगा शोध, यहाँ के आगा शोध में दोस्तों बीना तहसील के आगा शोध में ओमान के सहयोग से रिफाइनरी लगाई गई है। ठीक है दोस्तों, स्टील कॉम्प्लेक्स सागर में ही है। ठीक है दोस्तों, स्टील कॉम्प्लेक्स मध्य प्रदेश का जो स्टील कॉम्प्लेक्स है दोस्तों वो सागर में है। फोरेंसिक साइंस लैब ये भी क्या है दोस्तों? सागर में है। याद रखेंगे फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी कहाँ है? सागर में है। एरण दोस्तों सागर में, एरण जो है दोस्तों जहाँ से सती प्रथा का प्रथम अभिलेख मिला है, समुद्रगुप्त का स्वभोग नगर था, वो कहाँ पर है दोस्तों? सागर में ही पड़ता है। और मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल है। और सागर का दोस्तों जो मंगलगिरी है वो क्या है? जैन तीर्थ का स्थल है। आगे दोस्तों राहतगढ़ तथा गढ़कोटा का किला भी यहाँ पर है। कीटनाशक बोने का संयंत्र बीना सागर में स्थापित है। कीटनाशक बोने का जो संयंत्र है दोस्तों वो भी कहाँ है? सागर बीना में ही स्थापित है। और गेहूं अनुसंधान केंद्र भी क्या है दोस्तों? गेहूं अनुसंधान केंद्र भी सागर में है। आगे दोस्तों स्वान योजना जुलाई 2009 में सागर जिले में शुरू हुई थी। तो जो स्वान योजना है दोस्तों वो जुलाई 2009 से सागर जिले में शुरू हुई थी। और बुंदेलखंड विकास प्राधिकरण का मुख्यालय भी क्या है दोस्तों? सागर ही है। तो इस तरह से दोस्तों ये जानकारियाँ सागर जिले से संबंधित हैं। कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही है दोस्तों, तो इसको सभी को आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो बुंदेलखंड विकास प्राधिकरण का मुख्यालय दोस्तों ये सागर जिले में है। अब देख लेते हैं दोस्तों अगला जिला छतरपुर जिला। छतरपुर जिला, इसका उपनाम दोस्तों चंदेल शासकों की राजधानी होने के कारण छतरपुर को जेजाक भुक्ति भी कहा जाता है। तो चंदेल शासकों की राजधानी के होने के कारण दोस्तों छतरपुर को जेजाक भुक्ति कहा जाता था। मेला यहाँ पे जल विहारी का मेला लगता है। मेला कौन सा दोस्तों? छतरपुर में जल विहारी का मेला लगता है। पर्यटन स्थलों में दोस्तों खजुराहो, दुबेला संग्रहालय, मंदिर समूह के लिए प्रसिद्ध नौगांव, पांडव प्रपात।
रंगभ झील, बेनी सागर बांध, केन बेतवा संपर्क के तहत दोहन बांध निर्माणाधीन है। तो दोहन निर्माणाधीन बांध कहाँ, किस जिले से संबंधित है दोस्तों, किस जिले में है? तो छतरपुर जिले में है। बेतवा संपर्क के तहत दोहन बांध जो निर्माणाधीन है वो कहाँ पर है दोस्तों? वो छतरपुर जिले में है। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं खनिज कौन कौन से छतरपुर में है पाए जाते हैं। तो खनिजों में पायरोफाइट, डाइसफोर, आकार, ओकार छुई मिट्टी। ठीक है दोस्तों, ओकार छुई मिट्टी भी क्या है दोस्तों यहाँ पर पाई जाती है। छतरपुर के छतरपुर में हीरे के भंडार ज्ञात हुए हैं और छतरपुर में दोस्तों हीरे के भंडार भी ज्ञात हुए हैं। आगे दोस्तों खजुराहो, खजुराहो क्या है दोस्तों? यूनेस्को के द्वारा मध्य प्रदेश के खजुराहो के मंदिरों को विश्व धरोहर घोषित किया गया था। तो यूनेस्को के द्वारा क्या किया गया है दोस्तों? मध्य प्रदेश के खजुराहो के मंदिरों को विश्व धरोहर धरोहर प्रथम घोषित किया गया था दोस्तों। और ये कहाँ है दोस्तों? छतरपुर जिले में ही है। चंदेलकालीन ग्यारहवीं शताब्दी के अनेक मंदिरों का समूह, जिसमें कंदरिया महादेव, चौसठ योगिनी मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, लक्ष्मण मंदिर, पार्श्वनाथ मंदिर, आदिनाथ मंदिर, चतुर्भुज मंदिर, ये क्या है दोस्तों? प्रमुख मंदिर हैं ग्यारहवीं शताब्दी में, है ना। चंदेलकालीन अनेक मंदिरों का ये सब समूह है दोस्तों, जिनमें कंदरिया महादेव, चौसठ योगिनी, चित्रगुप्त, विश्वनाथ, लक्ष्मण, पार्श्वनाथ, आदिनाथ मंदिर और चतुर्भुज मंदिर क्या है दोस्तों? प्रमुख मंदिरों में है चंदेलकालीन। चंदेलकालीन प्रमुख मंदिरों में दोस्तों कौन कौन से? कंदरिया महादेव, चौसठ योगिनी, चित्रगुप्त, विश्वनाथ, लक्ष्मण, पार्श्वनाथ, आदिनाथ, चतुर्भुज, ये सभी क्या है दोस्तों? छतरपुर में है। आगे देख लेते हैं दोस्तों आदिवासी कला संग्रहालय खजुराहो में। आदिवासी कला संग्रहालय छतरपुर के खजुराहो में है। तो छतरपुर के खजुराहो में आदिवासी कला संग्रहालय स्थित है। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे। अगला जिला है दोस्तों टीकमगढ़ जिला। टीकमगढ़ जिला दोस्तों यहाँ की जनसंख्या चौदह चौवालीस नौ सौ बीस दोस्तों निमाड़ी सहित है। पाँच हजार अड़तालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल इसका दोस्तों निमाड़ी के साथ इंक्लूड करके है इसमें। तालाब और पर्वतों का जिला दोस्तों, तालाब और पर्वतों का जिला ये कहा जाता है दोस्तों। टीकमगढ़ को तालाब और पर्वतों का जिला कहा जाता है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। तालाब और पर्वतों के जिले के नाम से टीकमगढ़ को जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं बुंदेलों की सौर्य भूमि लोक कवियों, बुंदेलों की सौर्य भूमि के नाम से भी इसको जाना जाता है। साथ में लोक कवियों ईसुरी, जगनिक और घाघ की भूमि भी टीकमगढ़ ही है। तो लोक कवियों में ईसुरी, जगनिक और घाघ क्या है दोस्तों? टीकमगढ़ से ही संबंधित थे।
ठीक है दोस्तों, दर्शनीय स्थल बेतवा के किनारे बुंदेला वंश की राजधानी ओरछा में शहीद स्मारक और राम राजा का प्रसिद्ध मंदिर मंदिर है। तो दर्शनीय स्थलों में दोस्तों बेतवा के किनारे बुंदेला वंश की राजधानी थी, राजधानी ओरछा में बुंदेला वंश की जो राजधानी ओरछा थी दोस्तों, वहाँ पे क्या है, शहीद स्मारक है और साथ में राम राजा का प्रसिद्ध मंदिर भी है। आगे दोस्तों जटाशंकर तीर्थ दर्शनीय स्थल, वृद्ध वृद्ध किला, कुकटेश्वर मंदिर जहां शिवलिंग का आकार प्रतिवर्ष बढ़ता है, पायोराजी जैन तीर्थ यहीं पर है। ठीक है दोस्तों, तो दर्शनीय स्थलों में बुंदेला वंश की राजधानी ओरछा का शहीद स्मारक, राम राजा का प्रसिद्ध मंदिर, जटाशंकर तीर्थ, वृद्ध किला, कुकटेश्वर मंदिर, शिवलिंग का आकार प्रतिवर्ष यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, बढ़ता है। पायोराजी जैन तीर्थ भी क्या है दोस्तों, खजुराहो में ही है। मध्य प्रदेश की टीकमगढ़ दोस्तों कहाँ है, टीकमगढ़। हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, टीकमगढ़ को देख रहे हैं ना। तो टीकमगढ़ में दोस्तों, टीकमगढ़ के दर्शनीय स्थलों में बेतवा के किनारे बुंदेला वंश की राजधानी ओरछा में शहीद स्मारक एवं राम राजा का प्रसिद्ध मंदिर, जटाशंकर तीर्थ, वृद्ध किला, कुकडेश्वर मंदिर, शिवलिंग, कुकडेश्वर मंदिर जहां पर शिवलिंग का आकार प्रतिवर्ष बढ़ता है और पायोराजी जैन तीर्थ भी यहीं पर है। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री उमा भारती टीकमगढ़ जिले की ही हैं। तो मध्य प्रदेश की दोस्तों प्रथम महिला मुख्यमंत्री, ऐसा करके क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है। तो मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री दोस्तों उमा भारती हैं और इनका क्षेत्र कौन सा है दोस्तों, टीकमगढ़ जिला है। ये दोस्तों टीकमगढ़ जिले की हैं। हरदौल मेला मनौती यही मानी जाती है और जो दोस्तों हरदौल मेला मनौती है इसी जिले में यहीं पर मनाई जा मानी मांगी जाती है। और कवि केशवदास ओरछा के थे और दोस्तों कवि केशवदास भी क्या थे दोस्तों, ओरछा के ही थे। सर्वाधिक तालाबों वाला जिला, यहाँ के सभी चंदेलकालीन तालाबों का निर्माण वैज्ञानिक तरीके से हुआ है। तो जो चंदेलकालीन दोस्तों तालाब हैं वो सभी क्या है, वैज्ञानिक तरीके से निर्माण निर्माण उनका हुआ है, जिसमें एक तालाब का पानी दूसरे तालाब के अंदरूनी में अंदरूनी ढंग से चला जाता है। तो जिसमें होता क्या है दोस्तों, एक तालाब का जो पानी है वो दूसरे तालाब में अंदरूनी ढंग से चला जाता है। आगे दोस्तों दमोह जिला, दमोह जिले की जनसंख्या बारह तिरसठ सात सौ तीन है, तिहत्तर जीरो छः वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। रानी दमयंती के नाम पर दमोह का नाम रखा गया दोस्तों, तो दमोह का नाम दोस्तों रानी दमयंती के नाम पर रखा गया। पाषाणकालीन स्थल सिग्रामपुर घाटी में है दोस्तों, भैंसा के पास के निदान कुंड जल नामक जलप्रपात है।
तो दोस्तों भैंसा के पास निदान कुंड नामक जलप्रपात, दमोह जिले के भैंसा के पास निदान कुंड नामक जलप्रपात है। रानी दुर्गावती अभयारण्य है। नपारा पिकनिक स्पॉट भी क्या है दोस्तों, दमोह जिले में है। नरसिंहगढ़ में लाइम स्टोन है और दमोह जिले के नरसिंहगढ़ में लाइम स्टोन खनिज पाया जाता है। डायमंड सीमेंट फैक्ट्री भी दमोह में है। पीतल के सामान के लिए प्रसिद्ध है। पीतल के सामान के लिए भी क्या है दोस्तों, दमोह जिला प्रसिद्ध है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाल श्रमिक दमोह जिले में हैं। चंदेलों की राजधानी नोहटा रही है और जो चंदेल हैं दोस्तों उनकी राजधानी नोहटा रही है। नोहटा में ही नोहलेश्वर, नोहटा में ही नोहलेश्वर मंदिर भी है। तो दमोह क्या है दोस्तों, चंदेलों की राजधानी नोहटा रही है और नोहटा में ही नोहलेश्वर मंदिर है। कुंडलपुर नामक जैन तीर्थ स्थल है और कुंडलपुर नामक क्या है दोस्तों, यहाँ पर जैन तीर्थ स्थल भी है। बादकपुर प्रसिद्ध शिव मंदिर है और बादकपुर क्या है दोस्तों, प्रसिद्ध शिव मंदिर भी दमोह में है। अगला दोस्तों बांदीगढ़ का किला दमोह, बांदीगढ़ का किला दमोह में है। पर्सियन वास्तुकला का उदाहरण है। बांदीगढ़, बांतीगढ़ का किला दमोह पर्सियन वास्तुकला का क्या है दोस्तों, उदाहरण है। दमोह से कर्तव्य समाचार पत्र प्रकाशित होता है। तो दमोह से कर्तव्य नामक जो समाचार पत्र है वो प्रकाशित होता है। पत्रकार माधव सप्रे, चित्रकार सैयद हैदर रजा इसी जिले से संबंधित हैं। तो चित्रकार है हैदर रजा, सैयद हैदर रजा और पत्रकार माधव सप्रे दमोह जिले से संबंधित हैं। सिंहगढ़ दमोह जिले के सिंगरगढ़, सिंगरगढ़ में गुलाबों से युक्त झील है। तो गुलाबों से युक्त झील सिंगरगढ़ दमोह जिले में पड़ती है। आप दोस्तों आगे है पन्ना जिला। पन्ना जिले की जनसंख्या दस, दस लाख सोलह हजार अट्ठाईस है। क्षेत्रफल इसका सात हजार एक सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर है। हीरा उत्खनन के लिए पन्ना विश्व में प्रसिद्ध है। तो हीरा उत्खनन के लिए पन्ना क्या है दोस्तों, विश्व में प्रसिद्ध है। जून 2009 से एनएमडीसी ने हीरा खनन पुनः शुरू किया है और जून 2009 से पन्ना में हीरे की खुदाई फिर से एनएमडीसी कंपनी द्वारा की जा रही है। प्रतिदिन, प्रतिवर्ष अस्सी हजार कैरेट उत्पादित होता है यहाँ से हीरा। ठीक है दोस्तों, पन्ना प्रतिवर्ष अस्सी हजार कैरेट यहाँ पर उत्पादन होता है। पन्ना जिले की अजयगढ़ तहसील क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रदेश की सबसे छोटी तहसील है। तो पन्ना जिले की क्या है दोस्तों, जो अजयगढ़ तहसील है वो मध्य प्रदेश की सबसे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी तह, सबसे छोटी तहसील है। अजयगढ़ का किला भी प्रसिद्ध है। तो पन्ना जिले का जो अजयगढ़ है दोस्तों, वहाँ पर जो अजयगढ़ का किला है वो भी क्या है, प्रसिद्ध है। पन्ना में टी हाउस भी है, तो पन्ना में ट्री हाउस है। पुरैना में सीमेंट औद्योगिक केंद्र है और पुरैना में क्या है दोस्तों, सीमेंट औद्योगिक केंद्र भी है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो कि पन्ना व छतरपुर जिले में विस्तृत है, यह प्रदेश का पांचवा टाइगर रिजर्व है। और दोस्तों जो पन्ना व छतरपुर जिले में विस्तृत है पन्ना टाइगर, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ये प्रदेश का पांचवा टाइगर रिजर्व है। और केन नदी, केन नदी इस उद्यान से गुजरती है और पन्ना उद्यान से क्या होती है दोस्तों, केन नदी गुजरती है, जहां केन घड़ियाल अभयारण्य भी है। यहीं पर क्या है दोस्तों, केन घड़ियाल अभयारण्य भी है। हाल ही में पन्ना टाइगर प्रोजेक्ट से बाघों की समाप्ति से पन्ना चर्चित रहा है। तो पन्ना टाइगर प्रोजेक्ट से क्या हुआ है दोस्तों, बाघ समाप्त हो गए हैं, तो इसलिए पन्ना जिला क्या है दोस्तों, चर्चा का विषय रहा है। और दोस्तों आंवला से अधिक उत्पादन के कारण, आंवला के अधिक उत्पादन के कारण पन्ना जिले को आंवला जिला घोषित किया गया है। तो पन्ना जिले को कौन सा जिला, आंवला जिला घोषित किया गया है। और दोस्तों पांडवगढ़ जलप्रपात पन्ना जिले में है। प्रसिद्ध बलदेव मंदिर लंदन स्थित पा, पालन्स कैथेड्रल की शैली में बना है और इटालियन विशेषज्ञ मानली के निर्देशन में है। लाल किला नदी के तट पर पद्मावती या बड़ी देवी का मंदिर भी है। तो पन्ना के लाल किला नदी के तट पर, लाल किला नदी के तट पर पद्मावती या बड़ी देवी का प्रसिद्ध मंदिर है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला संभाग है हमारा ग्वालियर संभाग। और इस संभाग में दोस्तों ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, दतिया, अशोकनगर आते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले एक एक करके देखते चलते हैं ग्वालियर जिले को। तो सबसे पहले ग्वालियर जिले के बारे में देखते हैं। तो जनसंख्या यहाँ की बीस लाख तीस हज़ार पाँच सौ तिरालीस है। क्षेत्रफल यहाँ का पाँच हज़ार दो सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। स्थापना राजा सूरज सेन ने पवित्र संत ग्वालिया या गालव ऋषि के सम्मान में आठवीं शताब्दी में यहाँ इसकी स्थापना की थी, है ना। राजा सूरज सेन ने क्या किया था दोस्तों, पवित्र संत ग्वालिया या गालव ऋषि के सम्मान में, है ना, इसका नाम ग्वालियर रख दिया था। पर्यटन स्थल दोस्तों छतरी बाग, ग्वालियर का किला, मान मंदिर, बाड़ा गुर्जरी महल, मान सिंह तोमर की प्रेमिका, मान सिंह तोमर की प्रेमिका मृगनयनी गुर्जर की याद में, और तानसेन का मकबरा, तानसेन का मकबरा, रूप सिंह स्टेडियम, गौस मोहम्मद का मकबरा, लक्ष्मीबाई की समाधि, मोती महल मंडला में भी आता है। और जो मोती महल है दोस्तों वो मंडला में भी आता है।
यह जय विलास मंडला में भी है। तो मोती महल क्या है दोस्तों? मंडला में भी है और ग्वालियर में भी है। जय विलास पैलेस, जय विलास पैलेस है। गोपांचल की दिगंबर जैन मूर्ति, तेली का मंदिर द्रविड़ शैली में है। सूर्य मंदिर उड़ीसा के सूर्य मंदिर की नकल यहाँ पर सूर्य मंदिर है ग्वालियर में। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा व्यापारिक मेला भी यहाँ पर लगता है। गजराजा चिकित्सा मेडिकल कॉलेज है ग्वालियर में। मध्य प्रदेश का राजस्व मुख्यालय एवं महालेखाकार का कार्यालय ग्वालियर में ही है। सीआरपीएफ का प्रशिक्षण केंद्र यहाँ पर भी है दोस्तों। सीआरपीएफ का प्रशिक्षण केंद्र यहाँ पर भी है। घाटी गांव अभयारण्य जिसमें सोन चिड़िया का संरक्षण किया जाता है, यहीं ग्वालियर में है दोस्तों। संगीत सम्राट तानसेन का मकबरा ग्वालियर में है और यहाँ पर क्या है दोस्तों? तानसेन समारोह का आयोजन होता है। तानसेन समारोह का आयोजन ग्वालियर में होता है, जबकि तानसेन की जन्मस्थली बेहट ग्राम है। सरोद घर के नाम से स्थापित संग्रहालय जिसे उस्ताद हाफिज अली खान के प्राचीन घर में स्थापित किया गया है। ग्वालियर का किला निर्माता सूरज सेन है। किलों का रत्न कहा जाता है या जिब्राल्टर कहलाता है। बाबर ने ये संज्ञाएं दी थी दोस्तों। तो किलो का रत्न या जिब्राल्टर कौन कहलाता है दोस्तों? ग्वालियर का किला कहलाता है किलो का रत्न या जिब्राल्टर। और इसका निर्मा, निर्माता कौन था दोस्तों? तो सूरज सेन था और बाबर ने इनको किलो का रत्न या जिब्राल्टर कहा था। पूर्व में ग्वालियर को मध्य प्रांत की राजधानी, पूर्व में ग्वालियर को मध्य प्रांत की राजधानी बनाया गया था। दाता बंदी बंदी छोड़कर छोड़ का गुरुद्वारा छवें गुरु हरगोविंद को जहांगीर ने यहाँ दो साल कैद में रखा था। तो क्या है दोस्तों, जो छठवें गुरु हरगोविंद थे, जहांगीर ने उनको दो साल दाता बंदी बंदी में है ना इनको कैद करके रखा था गुरु हरगोविंद को, जो छठवें गुरु थे। किले के अंदर ही इस स्थान पर गुरुद्वारा है और किले के अंदर क्या है दोस्तों, इसी स्थान पर गुरुद्वारा भी है। एनसीसी का महिला प्रशिक्षण केंद्र ग्वालियर में है दोस्तों, याद रखेंगे। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का संबंध ग्वालियर से है। समुदन जैविक फार्म हाउस डबरा ग्वालियर देश का प्रथम एडवोकेट ट्रेनिंग सेंटर ग्वालियर में है दोस्तों। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार नौ नौ से स्थापित किया गया है दोस्तों। पटवारी प्रशिक्षण केंद्र भी यहीं पर है। दिया सलाई के डिब्बे बनाने का कारखाना भी ग्वालियर में है। उच्च न्यायालय की जो खंडपीठ इंदौर में एक है और दूसरी क्या है दोस्तों, ग्वालियर में है। मानसिक चिकित्सा संस्थान ग्वालियर इंदौर दोनों जगह पर है दोस्तों, याद रखेंगे। यूनिवर्सिटी कौन कौन सी है दोस्तों, तो यूनिवर्सिटी में ग्वालियर में जीवाजी विश्वविद्यालय है। ग्वालियर में सूचना तकनीकी यूनिवर्सिटी भी है। महारानी लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है जिसे समकक्ष डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। राजा मानसिंह संगीत यूनिवर्सिटी भी है दोस्तों, 2008 में स्थापित हुई थी। इस तरह से दोस्तों आगे देख लेते हैं ग्वालियर में और क्या है। तो ग्वालियर में दोस्तों विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय 2008 में स्थापित है और मध्य प्रदेश में दूसरा है दोस्तों। तो विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय 2008 में जो स्थापित किया गया था, कहाँ पर है दोस्तों? मध्य प्रदेश में है और वो ग्वालियर में है। और ये क्या है दोस्तों? मध्य प्रदेश का दूसरा है। शिवपुरी जिला, जनसंख्या सत्रह पच्चीस
अफसोस।
का हो। तो दोस्तों अगला जिला है हमारा शिवपुरी जिला। शिवपुरी जिला की जनसंख्या दोस्तों सत्रह लाख पच्चीस हजार आठ सौ अठारह है। शिवपुरी जिले की जनसंख्या दोस्तों सत्रह लाख पच्चीस हजार सत्रह लाख पच्चीस हजार आठ सौ अठारह है। क्षेत्रफल दोस्तों इसका दस हजार दो सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर है। तो शिवपुरी जिले का क्षेत्रफल दोस्तों दस हजार दो सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर है और क्षेत्रफल दो, जनसंख्या दोस्तों इसकी सत्रह लाख पच्चीस हजार आठ सौ अठारह व्यक्ति हैं। मध्य प्रदेश का दूसरा बड़ा जिला है दोस्तों शिवपुरी। और मेला यहाँ लगता है दोस्तों पीर बुधान का मेला। तो शिवपुरी में दोस्तों कौन सा मेला लगता है? पीर बुधान का मेला लगता है। और शिवपुरी में दोस्तों माधव राष्ट्रीय उद्यान है और वहाँ पर क्या है दोस्तों? जॉर्ज कैंसल भवन, जॉर्ज कैसल भवन है। तो शिवपुरी के माधव उद्यान में दोस्तों जॉर्ज कैसल भवन है। और अभ्यारण्य दोस्तों करैरा अभ्यारण्य, जहाँ सोन चिड़िया का संरक्षण किया जाता है, यहाँ पर भी है दोस्तों। तो शिवपुरी में सोन चिड़िया का संरक्षण किया जाता है करैरा अभ्यारण्य में। और इस उद्यान से राष्ट्रीय राजमार्ग तीन भी गुजरता है। और ये दो जो दोस्तों क्या है, ये जो उद्यान है दोस्तों, यहाँ से राष्ट्रीय राजमार्ग तीन गुजरता है। और दोस्तों मनिहारी नदी पर सांख्य सागर एवं माधव सागर बांध है। और मनिहारी नदी पर क्या है दोस्तों? सांख्य सागर एवं माधव सागर बांध है। 2010 में शिवपुरी को मध्य प्रदेश का पहला पर्यटन शहर घोषित किया गया है। और 2010 में दोस्तों शिवपुरी को क्या किया गया था? पहला पर्यटन पहला पर्यटन शहर घोषित किया गया था। और दोस्तों शिवपुरी में नरवर का किला है। शिवपुरी में और क्या है दोस्तों? नरवर का किला है जो नल दमयंती की कथा से जुड़ा है। तो नरवर का किला दोस्तों याद रखेंगे, नल दमयंती से जुड़ा किला नरवर का किला है जो कि शिवपुरी में है। तात्या टोपे की समाधि भी दोस्तों शिवपुरी में है। सिंधिया परिवार की जो छत्रियां हैं वो भी कहाँ है दोस्तों? वो भी यहीं पर है। शिवपुरी से राष्ट्रीय राजमार्ग तीन गुजरता है। ठीक है दोस्तों, पूर्व में इसका नाम सिपरी था। पहले इसका नाम क्या था दोस्तों? सिपरी था। कत्था बनाने का कारखाना भी शिवपुरी में ही है। ठीक है दोस्तों, तो शिवपुरी में कत्था बनाने का कारखाना भी है।
शिवपुरी को भगवान शिव की नगरी भी कहा जाता है। शिवपुरी को क्या कहा जाता है दोस्तों? भगवान शिव की नगरी भी कहा जाता है। पहला, राज्य का पहला परमाणु विद्युत गृह भीमपुर में प्रस्तावित है और राज्य का दोस्तों पहला परमाणु विद्युत गृह भीमपुर में प्रस्तावित है और मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान शिवपुरी में पाया जाता है। और दोस्तों मध्य प्रदेश में जो क्या है न्यूनतम तापमान है वो कहाँ पाया जाता है? वो शिवपुरी में पाया जाता है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला जिला है हमारा गुना। तो गुना की जनसंख्या दोस्तों बारह लाख चालीस हजार नौ सौ अड़तीस है। क्षेत्रफल क्षेत्रफल इसका दोस्तों, क्षेत्रफल इसका है छह हजार तीन सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर। यहाँ मेला लगता है दोस्तों, तेजा जी का मेला लगता है। विजयनगर में जी ए I L company भी है और गुना के विजयनगर में गेल कंपनी भी है। नेशनल फर्टिलाइजर्स विजयपुर यहीं पर है। तो जो क्या है दोस्तों, नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड है वो विजयपुर गुना जिले में ही पड़ता है। अमेरिका एवं इटली के सहयोग से इसको नेशनल फर्टिलाइजर्स को क्या किया गया था दोस्तों, स्थापित किया गया था। भू उपग्रह दूरसंचार अन्वेषण केंद्र भी क्या है दोस्तों, गुना में है। तो गुना में भू उपग्रह दूरसंचार अन्वेषण केंद्र है। आगे देखते हैं दोस्तों, हजीरा विजयपुर, हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन यहीं से गुजरती है। तो हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन जो है दोस्तों वो क्या है, गैस पाइपलाइन यहीं से गुजरती है। प्राचीन काल में गुना अवंती राज्य का हिस्सा था और प्राचीन टाइम पीरियड में दोस्तों गुना जो था ये अवंती राज्य का हिस्सा था। अठारहवीं शताब्दी में राघोगढ़ रियासत का हिस्सा था। और क्या था दोस्तों, अठारहवीं शताब्दी में राधा राघोगढ़ रियासत का हिस्सा था। 1948 में गठित मध्य प्रांत के 16 जिलों में से एक, 16 जिलों में से एक क्या है दोस्तों, एक गुना जिला था। तो दोस्तों गुना का जो प्राचीन नाम था दोस्तों, प्राचीन काल में गुना अवंती का हिस्सा था और 18वीं शताब्दी में राघवगढ़ रियासत का हिस्सा भी था। और 18वीं शताब्दी में गुना क्या था दोस्तों, राघवगढ़ रियासत का हिस्सा था। 1948 में गठित मध्य प्रांत के 16 जिलों में से एक गुना जिला था। तो 1948 में दोस्तों जो गठित मध्य प्रांत था उसमें जो 16 जिले थे उसमें से एक जिला कौन सा था दोस्तों, गुना जिला था। कुंभराज गुना की महत्वपूर्ण मंडी है। और क्या है दोस्तों, जो कुंभराज है वो गुना की महत्वपूर्ण मंडी है, गल्ला वाली। ठीक है दोस्तों, राघवगढ़ में दिग्विजय सिंह पूर्व मुख्यमंत्री का गांव किला है। ठीक है दोस्तों, राघवगढ़ किला जहां है दोस्तों वहां क्या है, दिग्विजय सिंह का पूर्व मंत्री का गांव है। बंजर बजरंगगढ़ में, बजरंगगढ़ में प्राचीन किला है। हिंदू एवं जैन धर्म से संबंधित प्रसिद्ध स्थल है। और दोस्तों हिंदू और जैन धर्म से संबंधित क्या है, प्रसिद्ध स्थल भी है। आगे दोस्तों बजरंग अशोकनगर जिला, अशोकनगर जिला, अशोकनगर जिले की जनसंख्या दोस्तों चौरासी आठ लाख चौवालीस हजार नौ सौ उन्यासी है, आठ लाख चौवालीस हजार नौ सौ उन्यासी है। क्षेत्रफल दोस्तों इसका छियालीस छिहत्तर, चार हजार छह सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। तो, तो अशोकनगर जिले का क्षेत्रफल दोस्तों चार हजार छह सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर और यहाँ की जनसंख्या दोस्तों आठ लाख चौवालीस हजार नौ सौ उन्यासी है, आठ लाख चौवालीस हजार नौ सौ उन्यासी है। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं स्थापना। तो स्थापना इसकी दोस्तों 15 अगस्त 2003 को गुना जिले से अलग करके इसको बनाया गया। चंदेरी का चंदेरी का प्रसिद्ध किला यहाँ पर है। तो अशोकनगर में क्या है दोस्तों, चंदेरी का प्रसिद्ध किला है। चंदेरी साड़ियों के लिए भी क्या है दोस्तों, अशोकनगर प्रसिद्ध है। चंदेरी में बैजू बावरा संगीतकार की समाधि भी है। तो चंदेरी में क्या है दोस्तों, जो बैजू बावरा था संगीतकार, उनकी समाधि है। मुंगाले अशोकनगर के मुंगावली में खुली जेल है दोस्तों नवजीवन शिविर के नाम से। और दोस्तों आनंदपुर आश्रम सिख समुदाय यहीं पर स्थापित है। और जो दोस्तों आनंदपुर आश्रम है सिख समुदाय का यहीं पर स्थापित है। अशोकनगर जिला पार्वती और बेतवा नदी का जल विभाजक है। और जो क्या है दोस्तों अशोकनगर जिला है ये पार्वती और बेतवा नदियों के जल का विभाजन करता है। मोल बांध और कोच बांध पार्वती नदी पर ही है। अशोक मौर्य के नाम पर सिंध व बेतवा नदी के मध्य त्रिकाल मंदिर में चौबीस जैन चौबीस जैन तीर्थकर हैं। तो अशोक मौर्य के नाम पर सिंध व बेतवा नदी के मध्य त्रिकाल मंदिर में चौबीस जैन तीर्थकर हैं। लवकुश जन्मस्थल थुवान जैन क्षेत्र सहयोग संप्रदाय का है। ठीक है दोस्तों, चंदल मठ है, सहयोग संप्रदाय का चंदल मठ भी यहीं पर है। और लवकुश जन्मस्थल थुवान जैन क्षेत्र ये सभी क्या है दोस्तों अशोकनगर में ही है। चंदेरी बादल महल, चंदेरी का बादल महल, कोसक महल, ये सभी दोस्तों अशोकनगर में है। याद रखेंगे अशोकनगर, ईसागढ़, चंदेरी व मुंगावली मुंगावली तहसीलें इस जिले में है। तो अशोकनगर जिले में दोस्तों चार तहसीलें अशोकनगर, ईसागढ़, चंदेरी और मुंगावली तहसीलें हैं। अगला जिला दोस्तों दतिया जिला। तो दतिया जिले की जनसंख्या दोस्तों सात लाख छियासी हजार तीन सौ पचहत्तर, सात लाख छियासी हजार तीन सौ पचहत्तर। क्षेत्रफल दोस्तों दो हजार छह सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर है दोस्तों। और दोस्तों ये इसका प्राचीन नाम दतिया का दोस्तों दिलीप नगर था। तो दिलीप नगर क्या है दोस्तों, दतिया का प्राचीन नाम था। वीर सिंह बुंदेला द्वारा सत्रहवीं शताब्दी में सात मंजिला सतखंडा महल का निर्माण निर्माण कराया गया दोस्तों। इसे पुराना महल, हवा महल, खेतरी महल भी कहा जाता है। तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों, हवा महल, पुराना महल या खेतरी महल भी कहा जाता है। किसको दोस्तों, सतखंडा महल जो है मन, सात मंजिला जो सतखंडा महल है, तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों? वीर सिंह बुंदेला जी ने जिसको बनवाया था, तो इसको पुराना महल, हवा महल और खेतरी महल भी कहा जाता है। प्रदेश का सर्वाधिक सिंचित जिला साठ प्रतिशत दोस्तों ये दतिया ही है। तो प्रदेश का सर्वाधिक, मध्य प्रदेश का सर्वाधिक सिंचित जिला कौन सा है दोस्तों? तो मध्य प्रदेश का सर्वाधिक सिंचित जिला दतिया है। यहाँ पर साठ प्रतिशत क्या होती है, सिंचाई होती है। अशोक ने गुर्जरा से अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं। तो अशोक के अभिलेख कहाँ से मिले हैं दोस्तों? तो दतिया के गुर्जरा से ही अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं, जहां अशोक का नाम अशोक मिलता है। अशोक का नाम जहां से अशोक मिलता है दोस्तों, तो वो कौन सा अभिलेख है? दतिया का गुर्जरा अभिलेख है। दतिया में पीताम्बरा पीठ शक्तिपीठ है, तो शक्तिपीठों में पीताम्बरा शक्तिपीठ क्या है दोस्तों? दतिया में है। रतनगढ़ माता का प्रसिद्ध मंदिर भी दोस्तों दतिया में है। जैनों का तीर्थ स्थल सोनागिरी भी क्या है दोस्तों? दतिया में ही पड़ता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है और क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला भी क्या है दोस्तों? दतिया है। लेकिन अब दोस्तों, अब जो है सबसे छोटा जिला कौन सा हो गया है दोस्तों? निमाड़ी हो गया है, याद रखेंगे यहाँ पे, है ना। तो अब ये क्या है, दूसरा छोटा जिला हो गया है दोस्तों। कुंदऊ सिंह संगीत कॉलेज दोस्तों यहीं पर है। अनेक मंदिरों के कारण दतिया को लघु वृंदावन की संज्ञा दी जाती है। तो दतिया में क्या है दोस्तों, अनेक मंदिर हैं, बहुत सारे मंदिर हैं, इस कारण से इसको लघु वृंदावन की संज्ञा दी जाती है। बगुलामती देवी, इमावती देवी मंदिर मीर में महाभारत कालीन शिव मंदिर है। तो बगुला देव, बगुलामती देवी, इमावती देवी मंदिर मीर में महाभारत कालीन शिव मंदिर भी है। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं। यहाँ के किले में लिखा है न्याय मुकुट का हीरा, और दतिया के किले में क्या लिखा है दोस्तों? न्याय मुकुट का, न्याय मुकुट का हीरा है। तो न्याय क्या है दोस्तों? जो मुकुट होता है उसका क्या है? हीरा है। दतिया भांडेर मार्ग पर वनस्पति उद्यान है। तो दतिया भांडेर मार्ग पर क्या है दोस्तों? वनस्पति का उद्यान है। स्योनधा जलप्रपात सिंधु नदी पर है, और जो स्योनधा जलप्रपात है दोस्तों वो सिंधु नदी पर है। भांडेर में गैस आधारित प्रथम विद्युत संयंत्र है, और भांडेर में क्या है दोस्तों? गैस आधारित पहला विद्युत संयंत्र भी है। तो दोस्तों इस तरह से हो गया हमारा दतिया जिला। और दोस्तों अब अगला हमारा संभाग है चंबल संभाग। चंबल संभाग दोस्तों इसमें जिले हैं भिंड, मुरैना, श्योपुर। क्षेत्रफल में सबसे छोटा संभाग चंबल संभाग है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो चंबल संभाग क्षेत्रफल में सबसे छोटा संभाग है। भिंड, मुरैना, श्योपुर तीन जिले इसमें शामिल है दोस्तों। एक एक करके देखते हैं तो पहला जिला है भिंड जिला। तो भिंड जिला दोस्तों इसकी जनसंख्या दोस्तों एक लाख एक लाख दोस्तों इसकी जनसंख्या सत्रह लाख तीन हजार पाँच सौ, सत्रह लाख तीन हजार पाँच सौ बासठ ही है। और दोस्तों यहाँ का क्षेत्रफल क्या है, कितना है? भिंड जिले का क्षेत्रफल चौवालीस उनसठ, चार हजार चार सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर है। विभंडक ऋषि की भूमि है। और भिंड जिला क्या है दोस्तों? विभंडक ऋषि की भूमि कही जाती है। प्रमुख फसल यहाँ पर दोस्तों सरसों है। मंदिर दोस्तों जमधारा का रेणुका मंदिर यहाँ पर है, भिंड जिले में जमधारा का रेणुका मंदिर है। ददरौआ सरकार का हनुमान मंदिर भी दोस्तों भिंड जिले में ही है। तो ददरौआ सरकार का जो हनुमान मंदिर है दोस्तों वो कहाँ पर है? भिंड जिले में है। भिंडी ऋषि, भिंडी ऋषि के नाम पर भिंड का नाम पड़ा है। और भिंडी ऋषि के नाम पर क्या पड़ा है दोस्तों? भिंड का नाम पड़ा है। अटेर किला भिंड में है। और भिंड का किला दोस्तों कौन सा है? अटेर किला है। भिंड को बागियों का गढ़ कहा जाता है। और दोस्तों भिंड को क्या कहा जाता है? बागियों का गढ़ कहा जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे कम वर्षा 55 सेंटीमीटर वाला स्थान भी क्या है दोस्तों? भिंड है। कम लिंगानुपात में पहला स्थान 1838 क्या है दोस्तों? भिंड जिले का ही है। और दोस्तों मध्य प्रदेश का दूसरा सूखा बंदरगाह मालनपुर भिंड में है। और मध्य प्रदेश का दूसरा सूखा बंदरगाह कहाँ है दोस्तों? मालनपुर भिंड में है। कैडबरी रैनबैक्सी कंपनियां भी क्या है दोस्तों? भिंड में स्थापित हैं। तो कैडबरी और रैनबैक्सी कंपनियां कहाँ है दोस्तों? मध्य प्रदेश के भिंड में स्थापित हैं। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी तहसील रौन। जनसंख्या की दृष्टि से दोस्तों जो सबसे छोटी तहसील है वो रौन इसी जिले में है, भिंड जिले में है। अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या सबसे कम इसी में है। अनुसूचित जो जनजाति है दोस्तों इसकी इसकी जो संख्या है, जनसंख्या है वो सबसे कम भिंड जिले में है। मालनपुर में रक्षा उत्पादन हेतु साइमन क्रॉप्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड का निवेश है। तो दोस्तों मालनपुर, भिंड के मालनपुर में रक्षा उत्पादन हेतु साइमन क्रॉप्स इंडिया लिमिटेड का, साइमन क्रॉप्स इंडिया लिमिटेड का निवेश यहाँ पर है। ठीक है दोस्तों, भिंड जिले में। अगला जिला है दोस्तों श्योपुर। तो श्योपुर जिला दोस्तों, श्योपुर जिले की जिले का क्षेत्रफल दोस्तों 6606 वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या दोस्तों यहाँ की छह लाख सत्तासी हजार पाँच सौ बावन, नौ सौ बावन है, छह सत्तासी नौ सौ बावन है दोस्तों। स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में इसको मुरैना से अलग किया गया था दोस्तों। अभ्यारण्य यहाँ पर श्योपुर में पालपुर कुनो अभ्यारण्य है, जहाँ पर अफ्रीकी चीतों का दोस्तों संरक्षण किया जा रहा है। तो अफ्रीकी चीतों के संरक्षण हेतु जो पालपुर कुनो अभ्यारण्य है दोस्तों वो कहाँ पर है? श्योपुर जिले में है, याद रखेंगे। फसल दोस्तों प्रमुख फसल यहाँ की सरसों है। श्योपुर क्या है? कुपोषित जिला भी कहलाता है। श्योपुर को कुपोषित जिला कहा जाता है दोस्तों। और सबसे ज्यादा जो जनजाति है यहीं पर पाई जाती है। तो श्योपुर जिला क्या है दोस्तों? सबसे ज्यादा जनजाति वाला जिला है।
इसकी सीमा राजस्थान से लगी हुई है और श्योपुर जिले की सीमा दोस्तों राजस्थान से लगी हुई है। चंबल नहर से सिंचित है और ये जिला दोस्तों चंबल नहर से सिंचित है। और दोस्तों काष्ठ नक्काशी कला केंद्र भी क्या है दोस्तों इस जिले में है। और काकैटा काकैटा डैम भी क्या है दोस्तों यहीं पर है। आगे देख लेते हैं दोस्तों अगला जिला मुरैना जिला। यहाँ पर दोस्तों यहाँ की जनसंख्या उन्नीस लाख पैंसठ हजार एक सौ सैंतीस है। उन्नीस पैंसठ एक सौ सैंतीस, उन्नीस पैंसठ एक सौ सैंतीस, ऐसा करके याद करेंगे। उन्नीस लाख उन्नीस लाख पैंसठ हजार एक सौ सैंतीस, चार हजार नौ सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है दोस्तों मुरैना का। तो मुरैना का क्षेत्रफल दोस्तों चार हजार नौ सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर और दोस्तों जनसंख्या यहाँ की उन्नीस लाख पैंसठ हजार एक सौ सैंतीस, तो उन्नीस लाख याद कर लेंगे दोस्तों। मध्य प्रदेश का शहद जिला, मध्य प्रदेश का दोस्तों जो शहद जिला है वो कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का शहद जिला मुरैना है। सिंघोनिया में कनक मठ मंदिर व सास बहू अभिलेख है। तो सिंघोनिया में दोस्तों कनक मठ मंदिर व सास बहू का अभिलेख है। और दोस्तों बटेश्वर में छह सात छठवीं सातवीं शताब्दी के मंदिर हैं। बटेश्वर को पर्यटन हेतु विकसित किया जा रहा है। बटेश्वर को दोस्तों पर्यटन हेतु, मुरैना के बटेश्वर को पर्यटन हेतु विकसित किया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ की भी प्रमुख फसल क्या है दोस्तों? सरसों है। और दोस्तों गजक के लिए भी क्या है, मुरैना प्रसिद्ध है। मुरैना क्या है दोस्तों? गजक के लिए प्रसिद्ध है। जीरो से छह वर्ष आयु वर्ग में सबसे कम लिंगानुपात दोस्तों इसी मुरैना जिले का है, एक हजार आठ सौ उनतालीस, एक हजार अनुपात आठ सौ उनतालीस है दोस्तों। चंबल नदी के किनारे है मुरैना, क्या है दोस्तों? चंबल नदी के किनारे है। यहाँ चंबल घड़ियाल परियोजना है दोस्तों, यहाँ पर चंबल घड़ियाल परियोजना है और यहाँ पर दोस्तों डॉल्फिनों का भी संरक्षण किया जा रहा है। तो चंबल घड़ियाल परियोजना साथ में यहाँ पर दोस्तों डॉल्फिनों का भी संरक्षण किया जा रहा है। बीहड़ की समस्या इस जिले में भी है और जो बीहड़ है दोस्तों उसकी समस्या भी इस जिले में है। पड़ावली, पड़ावली व मितावली ऐतिहासिक स्थल हैं। तो मुरैना जिले में दोस्तों पड़ावली व मितावली क्या है? ऐतिहासिक स्थल हैं। यहाँ मतावली, मतावली स्थल महाभारत कालीन है। जो मतावली स्थल है दोस्तों वो महाभारत कालीन है। वह गुप्तकालीन मंदिर के भी यहाँ अवशेष ज्ञात हुए हैं। और दोस्तों यहाँ पर गुप्तकालीन मंदिरों के भी अवशेष ज्ञात हुए हैं। औद्योगिक विकास केंद्र में दोस्तों कत्था बनाने का कारखाना बानमौर में है। बानमौर मुरैना में दोस्तों कत्था बनाने का कारखाना है। मुरैना में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा पोस्ट ऑफिस भी है। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा पोस्ट ऑफिस किस जिले में है दोस्तों? तो मुरैना जिले में है। के एस सरसों तेल कंपनी भी दोस्तों मुरैना में है। तो मुरैना में दोस्तों के एस सरसों तेल कंपनी कालीन निर्माण हेतु क्या है दोस्तों? प्रसिद्ध जिला मुरैना है।
मथुरा रिफाइनरी पर आधारित पेट्रोकेमिकल उद्योग मुरैना में स्थापित है। तो मथुरा रिफाइनरी पर आधारित जो पेट्रोकेमिकल उद्योग है दोस्तों, ये कहाँ पर स्थापित है? तो मुरैना में स्थापित किया जा, किया जा रहा है दोस्तों। गुजर सरदार साबला द्वारा निर्मित किला, खूबसूरत बांध संबलगढ़ है दोस्तों। और प्राग ऐतिहासिक का प्राग ऐतिहासिक कालीन छियासी गुफाओं की श्रृंखला क्या है दोस्तों? श्रृंखला पहाड़गढ़ है। प्राग ऐतिहासिक कालीन छियासी गुफाओं की श्रृंखला पहाड़गढ़ मुरैना में है। चंबल अभ्यारण्य का मुख्यालय भी क्या है दोस्तों? मुरैना में ही है। और नूरा बांध जहांगीर कालीन नगर क्वारी नदी पर मध्ययुगीन बांध है। गौना बेगम का मकबरा भी है। तो नूराबाद जहांगीर कालीन नगर है दोस्तों, और क्वारी नदी पर मध्ययुगीन बांध बना हुआ है और गौना बेगम का मकबरा भी दोस्तों मुरैना में है। तो इतनी चीजें दोस्तों इस मुरैना में है दोस्तों। अब देख लेते हैं दोस्तों आगे अब हमारा अगला जो है तो टॉपिक स्टार्ट होगा दोस्तों भौगोलिक स्थिति का। तो इसको हम देखेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। और दोस्तों ये कंप्लीट सीरीज मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की आप लोगों के लिए कराई जाएगी, है ना। आप लोग धैर्य बनाए रखें और इसको जो है तो यदि आप लोग एक दो बार देखेंगे तो सारे फैक्ट्स आप लोगों को याद हो जाएंगे और आपके मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित जो भी प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाएंगे आप निश्चित निश्चिंततापूर्वक उनका उत्तर दे सकेंगे दोस्तों। तो दोस्तों यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. जय हिंद।